बच्चों, आज आप मेरे साथ हिंदी व्याकरण के अंतर्गत एक नया प्रकरण पढ़ेंगे जिसका कि नाम है विशेषण। हाँ बच्चों, आज आप मेरे साथ विशेषण पढ़ने वाले हैं। बच्चों, यह प्रकरण मैं आपको पढ़ाना शुरू करूँ उससे पहले आपको एक चित्र की तरफ लेकर चलती हूँ जो कि मैं आपके लिए विशेष रूप से लेकर आई हूँ। तो बच्चों, आपको यह चित्र दिखाई दे रहा होगा। इस चित्र के बारे में मैं आपको बताती हूँ कि एक दिन मैं कहीं जा रही थी, कहीं जाते हुए मैंने रास्ते में कुछ इस तरह का दृश्य देखा। यह दृश्य मैं आपके लिए यहाँ पर ले आई। इस चित्र में क्या है? इस चित्र में दो महिलाएं खड़ी होकर बातें कर रही है। कहाँ पर खड़ी है? ये बस स्टॉप पर खड़ी है और बस का इंतज़ार कर रही है। और किसके बारे में बातें कर रही है? बच्चों, ये एक मुरली वाले के विषय में बात कर रही है। मुरली वाला क्या कर रहा है? मुरली बजाकर दिखा रहा है और अपनी मुरली बेच रहा है। तो ये दोनों महिलाएं उस मुरली वाले के विषय में क्या बात कर रही हैं, देखते हैं। यही कोई तीस बत्तीस वर्ष का गोरा दुबला पतला युवक है, यानी कि यह मुरली वाले के बारे में बात की जा रही है। बीकानेरी रंगीन साफा बांधता है, यह मुरली वाले की विशेषता बतलाई जा रही है और इससे संबंधित कुछ प्रश्न भी पूछे गए हैं। देखते हैं क्या पूछे गए हैं। मुरली वाले की आयु कितनी है? तो बच्चों, आपने यह इनकी बात पढ़ी है तो ध्यान दिया होगा कि मुरली वाले की आयु कितनी बताई है, तीस बत्तीस वर्ष बताई है। कैसा दिखता है? वह गोरा दुबला और पतला दिखता है। इसका साफा कैसा है? इसका साफा बीकानेरी रंगीन है। बच्चों, अगर आपने यह ध्यान से पढ़ा होगा तो आपने पाया होगा कि ये जो लाल रंग के शब्द हैं, इन शब्दों के द्वारा संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बतलाई गई है, जो कि कितनी और कैसा शब्द के द्वारा उभरकर सामने आई है। बच्चों, यही हमारा विशेषण है। विशेषण क्या करते हैं? विशेषण में संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बतलाई जाती है। किसके द्वारा बतलाई जाती है? जिसके द्वारा बतलाई जाती है वही हमारा विशेषण होता है। यानी जिस शब्द के द्वारा हम संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, प्रकट करते हैं, वह हमारा विशेषण होता है। तो बच्चों, चलते हैं परिभाषा की तरफ। देखिए, जो शब्द बच्चों यहाँ पर संज्ञा आएगा, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाते हैं, उन्हें विशेषण कहते हैं। यानी जिन शब्दों के द्वारा संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषताओं को प्रकट किया जाता है, वह हमारे विशेषण होते हैं। इन विशेषण में एक बात और विशेष है। क्या है वह? वह बात है हमारे विशेष्य की। अगर हम विशेषण पढ़ रहे हैं तो हमें विशेष्य भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि विशेषण से ही जुड़ा हमारा विशेष्य है। क्या है यह विशेष्य? देखिए, विशेषण शब्द जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं वह हमारा विशेष्य कहलाता है। यानी कि संज्ञा या सर्वनाम जिस शब्द, यानी कि संज्ञा या सर्वनाम की जो विशेषता, यानी कि विशेषण जिस शब्द की विशेषता बतलाता है वह हमारा विशेषण कहलाता। यानी कि यानी कि क्या? यानी कि विशेषण शब्द के द्वारा जिसकी विशेषता प्रकट की जाती है वह हमारा विशेष्य कहलाता है। और विशेषण के द्वारा किसकी विशेषता प्रकट की जाती है? बच्चों, विशेषण शब्द के द्वारा संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता प्रकट की जाती है। और उस संज्ञा या सर्वनाम को हम क्या कहते हैं? उस संज्ञा या सर्वनाम को हम विशेष्य कहते हैं। हमारा विशेष्य वह संज्ञा या सर्वनाम ही होता है जिसकी की विशेषता बतलाई जानी है, और जिस शब्द के द्वारा हम संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाते हैं वह हमारा विशेषण होता है। देखिए, नीता अच्छी लेखिका है। बच्चों, यहाँ पर जो अच्छी शब्द है वह क्या है? अच्छी जो शब्द है वह हमारा विशेषण है। क्यों है? क्योंकि यह विशेषता बतला रहा है। किसकी विशेषता बतला रहा है? लेखिका की विशेषता बतला रहा है। यहाँ पर लेखिका शब्द हमारा विशेष्य है। फिर देखिए, प्रतिदिन ताज़ा फलों के सेवन करो। तो बच्चों, यहाँ पर जो ताजे हैं वो क्या है? ताजे हमारे विशेषण है और फल क्या है? फल हमारे विशेष्य है, क्योंकि ताज़ा शब्द हमारे फलों की विशेषता बतला रहा है। फिर देखिए, निखिल मेधावी छात्र है। बच्चों, यहाँ पर मेधावी क्या है? मेधावी विशेषण है और हमारा विशेष्य क्या है? छात्र की छात्र की क्या विशेषता है? कि वह मेधावी है। फिर देखिए, इसका उत्तर तीसरा छात्र देगा। यहाँ पर तीसरा जो शब्द है वह हमारा विशेषण है और छात्र हमारा विशेष्य है। तो बच्चों, आपको विशेषण और विशेष्य दोनों अच्छे तरह से समझ में आ गए होंगे। विशेष्य हम किसे कहेंगे? विशेषण और विशेष्य आपको अच्छे तरह से समझ में आ गए होंगे।
संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता हम जिन शब्दों से प्रकट करते हैं उन शब्दों को हम विशेषण कहते हैं और विशेषण के द्वारा जिसकी विशेषता बतलाई जाती है वह हमारा विशेष्य होता है। बच्चों चलते हैं विशेषण के भेद की तरफ। विशेषण के चार प्रकार माने गए हैं। कौन-कौन से? गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण और सार्वनामिक विशेषण। अब हम सबसे पहले गुणवाचक विशेषण का अध्ययन करेंगे। देखिए एक चित्र है आपके सामने जिसमें क्या हो रहा है, एक मिठाई वाला है और एक महिला है, दोनों आपस में बातचीत कर रहे हैं। मिठाई वाला बोल रहा है, क्या बोल रहा है? मिठाई वाला बोला, ये नए तरह की गोलियां हैं, रंग बिरंगी, कुछ कुछ खट्टी कुछ कुछ मीठी, जायकेदार, बड़ी देर तक मुंह में टिकती है, बच्चे बड़े चाव से चूसते हैं, चपटी गोल पहलदार गोलियां है। बच्चों अगर आपने इस अनुच्छेद में ध्यान दिया होगा कि ये जो पीले रंग के शब्द हैं ये क्या कर रहे हैं, ये पीले रंग के शब्द गोलियों के गुणों के बारे में बता रहे हैं। अतः ये सारे के सारे शब्द क्या हैं? ये सारे के सारे शब्द हमारे गुणवाचक विशेषण के ही उदाहरण हैं। देखिए यहाँ गोलियों के रूप, गुण, आकार, स्वाद आदि विशेषताओं का वर्णन जिन शब्दों के द्वारा किया गया है वे शब्द हमारे गुणवाचक विशेषण हैं। जैसे कि रंग बिरंगी, खट्टी मीठी, जायकेदार, चपटी, गोल, पहलदार आदि शब्दों के द्वारा गोलियों की विशेषता बतलाई जा रही है। तो ये सारे के सारे क्या है? ये हमारे गुणवाचक विशेषण है। अब हम परिभाषा देखेंगे। वे विशेषण शब्द जो कि संज्ञा या सर्वनाम शब्द के गुण, दोष, रूप, रंग, आकार, स्वाद, दशा, अवस्था आदि का बोध कराते हैं, उन्हें हम गुणवाचक विशेषण कहते हैं। देखिए आपको एक चित्र दिख रहा होगा बच्चों, यह चित्र किसका है? यह चित्र बढ़ई का है। बढ़ई क्या करता है? बढ़ई लकड़ी का कार्य करता है और इस कार्य को करने के लिए उसे बहुत सारे औजारों की ज़रूरत पड़ती है। देखिए इसके पीछे एक पेटी रखी हुई है जिसमें कि इसके बहुत सारे औजार रखे हुए हैं। देखिए इसका हम एक अनुच्छेद बनाते हैं। बढ़ईगिरी के निम्नलिखित औजार भी होने चाहिए, यानी बढ़ई का कार्य करने के लिए हमारे पास बहुत सारे औजार होने चाहिए। क्या-क्या? पांच बड़े हथौड़े, तीन बसूले, पांच छोटी हथौड़ियाँ, दो एरन, तीन बम, दस छोटी बड़ी छेनियाँ। बच्चों ये दस है, दस छोटी बड़ी छेनियाँ, चार रद्दे, एक सालनी आदि। यानी ये जो सारे के सारे औजार हैं वो किसके काम आ रहे हैं? ये बढ़ई के काम आ रहे हैं। अगर आपने इस अनुच्छेद पर ध्यान दिया होगा तो आपने देखा होगा पाँच, तीन, पाँच, दो, तीन, दस, चार, एक, ये जो शब्द है, इन शब्दों में संख्या की बात की गई है और संख्या शब्द के द्वारा, इन शब्दों के द्वारा इनका विशेषताएं बताई गई हैं। यानी इन यहाँ पर अगर आपने गौर किया है तो उपयुक्त अनुच्छेद में विभिन्न प्रकार के औजारों की संख्या की बात की गई है। पाँच, तीन, दो, चार, दस, एक आदि ये क्या है बच्चों? ये सारे शब्द संख्यावाची विशेषण के उदाहरण हैं, क्योंकि ये विशेषण शब्द यहाँ पर हथौड़े, बसूले, हथौड़ियाँ, ऐरन, बम, छैनियाँ, रद्दे, सालनी आदि शब्दों की विशेषता बतला रहे हैं। अतः ये सारे के सारे शब्द संख्यावाची शब्द संख्यावाचक विशेषण के उदाहरण हैं। देखिए, वे विशेषण शब्द जो कि संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का बोध कराते हैं संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। देखिए, संख्यावाचक विशेषण के दो भेद होते हैं। कौन-कौन से दो भेद? निश्चित संख्यावाचक विशेषण और दूसरा अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। देखिए आगे, निश्चित संख्यावाचक विशेषण। निश्चित संख्यावाचक विशेषण में क्या होता है? निश्चित संख्या का बोध होता है जिसे कि हम गिन सकते हैं। देखिए कैसे, कमरे में एक पंखा चल रहा है, यहाँ पर एक शब्द के द्वारा निश्चित संख्या का बोध हो रहा है। सड़क पर दो कारें खड़ी है, यहाँ पर दो शब्द के द्वारा निश्चित संख्या का बोध हो रहा है। अतः यहाँ पर क्या है? अतः यहाँ पर निश्चित संख्यावाची विशेषण है। प्रार्थना सभा में सौ लोग उपस्थित थे, यहाँ पर सौ शब्द के द्वारा निश्चित संख्या का बोध हो रहा है। तो बच्चों ये सारे किसके उदाहरण हैं? निश्चित संख्यावाची विशेषण के उदाहरण हैं। वे विशेषण शब्द जो विशेषण की निश्चित संख्या का बोध कराते हैं उन्हें हम निश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। बच्चों निश्चित संख्यावाचक विशेषण में क्या होता है? निश्चित संख्यावाचक विशेषण में हमें निश्चित संख्या का पता होता है जिन्हें कि हम गिन सकते हैं। चलते हैं आगे अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण की तरफ। बच्चों ये जो अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है, देखिए इसके उदाहरण। भय से कुछ लोग बेहोश हो गए, कक्षा में बहुत कम छात्र उपस्थित थे, सभी बच्चे खेलने गए। तो बच्चों यहाँ पर कुछ कम और सभी शब्दों के द्वारा संख्या का बोध तो हो रहा है, लेकिन कैसी संख्या का बोध हो रहा है? अनिश्चित संख्या का बोध हो रहा है जिन्हें कि हम गिन नहीं सकते। अतः यहाँ पर अनिश्चित संख्यावाची विशेषण है। अब अनिश्चित संख्यावाची विशेषण की बात करते हैं। वे विशेषण शब्द जो कि विशेष्य की निश्चित संख्या का बोध न कराते हों, उन्हें हम अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। चलते हैं आगे परिमाणवाचक विशेषण की तरफ। बच्चों, परिमाण का जो अर्थ होता है वह नापतोल से संबंधित होता है। संख्यावाची विशेषण में तो क्या होता है कि हम गिन सकते हैं वस्तुओं को, लेकिन परिमाणवाचक विशेषण में हम वस्तुओं को गिन नहीं सकते, उन्हें हम मापा या तोला जाता है, उन्हें हम माप या तोल सकते हैं। तो जिन विशेषण शब्दों से किसी वस्तु की मापतोल संबंधी विशेषताओं की जानकारी होती है, बोध होता है, वे परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। बच्चों, परिमाणवाचक विशेषण के भी दो भेद होते हैं, निश्चित परिमाणवाचक विशेषण और अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। अब हम पहले निश्चित परिमाणवाचक विशेषण को देखेंगे। मेरी कमीज में दो मीटर कपड़ा लगेगा, कार में दस लीटर पेट्रोल डाल दो। तो बच्चों, ये जो आपको पीले रंग के शब्द दिखाई दे रहे हैं, इन शब्दों को आप गौर से देखिए। ये जो शब्द है वो एक ऐसे शब्द हैं जिन्हें कि हम गिन नहीं सकते, जिन्हें कि हमें मापना या तोलना पड़ता है। जैसे कि कपड़ा है, दो मीटर कपड़ा, तो दो मीटर कपड़ा हमें क्या करना पड़ता है, गिनना नहीं पड़ता, हमें नापना पड़ता है। दस लीटर पेट्रोल डाल दो, पेट्रोल को हम एक दो तीन चार की संख्या में नहीं गिन सकते, बल्कि लीटर में हमें नापना पड़ता है, मापना पड़ता है। तो बच्चों, ये परिमाणवाचक विशेषण के उदाहरण है और यहाँ पर बताया गया है कि कितना मीटर कपड़ा लगेगा, यानी निश्चित मात्रा की बात की गई है, अतः यहाँ पर ये निश्चित परिमाणवाचक विशेषण है। यानी जो विशेषण शब्द किसी वस्तु की निश्चित मात्रा अथवा मापतोल का बोध कराते हैं, वे निश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। चलते हैं आगे, देखिए अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। देखिए इसके उदाहरण, मुझे थोड़ा सा कपड़ा चाहिए, यानी कपड़ा चाहिए यह तो पता है कितना चाहिए, थोड़ा सा यानी कपड़े की मात्रा के बारे में नहीं बताया है कि कपड़ा कितने मीटर चाहिए। चाय में थोड़ी चीनी डाल देना, यानी चाय में चीनी डालनी है, कितनी डालनी है, थोड़ी, एक दो चम्मच नहीं डालनी है, थोड़ी डालनी है, यानी अनिश्चितता का पता चल रहा है, अतः यहाँ पर अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण है। आज मैंने ज़्यादा खाना खा लिया, यहाँ पर जो ज़्यादा शब्द है वह भी अनिश्चितता का बोध कराता है, इसलिए यहाँ पर अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण है। यानी कि जो विशेषण शब्द किसी वस्तु की निश्चित मात्रा अथवा मापतोल का बोध नहीं कराते हैं, वे अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। बच्चों, चलते हैं अब हम आगे सार्वनामिक विशेषण की तरफ, जो कि विशेषण का चौथा प्रकार है। देखिए, वह बालक बहुत साहसी है, यह कार एकता की है। बच्चों, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो वह शब्द और यह शब्द क्या है, यह और वह शब्द हमारे सर्वनाम शब्द है। फिर ये विशेषण कैसे हो गए? इन वाक्यों में वह और यह शब्द सर्वनाम है, लेकिन ये शब्द बालक तथा कार संज्ञा शब्दों से पहले लगकर विशेषण का काम कर रहे हैं, अतः ये सार्वनामिक विशेषण है। यानी कि ये शब्द होने को तो सर्वनाम शब्द है, लेकिन ये संज्ञा शब्द के आगे लगकर इन संज्ञा शब्दों की विशेषता बतला रहे हैं, अतः ये सार्वनामिक विशेषण है। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग संज्ञा से पहले उनके विशेषण के रूप में होता है, उन्हें हम सार्वनामिक विशेषण कहते हैं और सार्वनामिक विशेषण को हम संकेतवाचक विशेषण भी कहते हैं। देखिए, यह उपवन बड़ा है, वह विद्यालय मुझे पसंद है। यहाँ पर यह और वह शब्द इन शब्दों की विशेषता बतला रहे हैं, यानी यह शब्द के द्वारा उपवन की विशेषता प्रकट की जा रही है, अतः यह सार्वनामिक विशेषण का उदाहरण है और वह शब्द के द्वारा विद्यालय की विशेषता प्रकट की जा रही है, अतः यह सार्वनामिक विशेषण का ही उदाहरण है। तो बच्चों, आज आपने मेरे साथ विशेषण की परिभाषा और विशेषण के प्रकारों के बारे में जाना। बच्चों, मुझे पूरा विश्वास है कि आपको विशेषण बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद बच्चों।